बोलिए शंभु नारायण भगवान की जय। दोस्तों, आइए आज के इस वीडियो में हम कुंभ और मीन राशि वाले जातकों के बारे में जानेंगे कि 26 और 27 जून का समय उनका कैसा गुजरेगा। दोस्तों, आइए इसे हम जानते हैं, लेकिन इसे जानने से पहले आप हमारे website Mishra for you dot com को एक बार ज़रूर विजिट करें। दोस्तों, आप गूगल पर सर्च करें और वहां पर जाएं, आपके काम की बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल है। या दूसरे शब्दों में कहूं तो ज्योतिष की दुनिया की लगभग सब कुछ वहां है, अथवा डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक भी दे दूंगा, जहां पर क्लिक करके आप डायरेक्ट वहां पहुंच सकते हैं। मित्रों, अगर आप अपने भविष्य के बारे में पर्सनली मुझसे जानना चाहते हैं जन्म कुंडली और हस्त रेखा के अनुसार, तो आप मेरे WhatsApp number seven zero six two seven five seven double nine six पर संपर्क कर सकते हैं। आइए अब जानते हैं कि कुंभ और मीन राशि वाले जातकों का 26 और 27 जून का समय कैसा रहेगा। दोस्तों, 26 और 27 जून को चंद्रमा जो हैं सो सिंह राशि में विराजमान हैं। तो आइए इसका क्या प्रभाव पड़ने वाला है। दोस्तों, सबसे पहले हम कुंभ राशि वाले जातकों के बारे में जानेंगे, फिर मीन के बारे में। आइए कुंभ का इस पर क्या प्रभाव पड़ रहा है हम जानते हैं। दोस्तों, कुंभ राशि वाले जातकों में ऐसा देखा जा रहा है कि सातवें भाव में मित्र सूर्य को राशि पर स्थित चंद्रमा के प्रभाव से जातक को अपने स्त्री पक्ष में रोग जैसे परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। अर्थात उनकी स्त्री को रोग व्याधि होगी जिससे वो त्रस्त रहेंगे, परेशान रहेंगे। इतना ही नहीं, व्यवसाय क्षेत्र में भी कठिनाइयों के बाद सफलता मिलने की आशाएं हैं। दोस्तों, शत्रु पक्ष पर भी इनका प्रभाव पड़ता सा दिख रहा है। इतना ही नहीं, सातवीं शत्रु दृष्टि से प्रथम भाव को देखने से शरीर रोगों एवं चिंताओं का शिकार रहेगा, फिर भी मनोबल में वृद्धि होगी। दोस्तों, इस समय इन जातकों का समय थोड़ा ज़्यादा अच्छा नहीं दिख रहा है। ये समय इनके लिए कष्टकारी जर्जर सा समय दिख रहा है। आइए इसे हम एक एक कर संक्षेप में बारी बारी से चर्चा करें। दोस्तों, मस्तिष्क और बुद्धि की स्थिति इन दिनों इनकी सामान्य से नीचे दिख रही है, क्योंकि इनका स्थिति बहुत अच्छा नहीं है। धन और संपत्ति का भी क्षेत्र इनका बहुत ही जर्जर ही रहेगा, क्योंकि हर क्षेत्र से इन्हें कठिनाइयों का ही सामना करना पड़ रहा है, चाहे वह क्षेत्र पारिवारिक हो या सामाजिक हो, हर क्षेत्र से इन्हें संघर्ष और परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। दोस्तों, इतना ही नहीं, व्यवसाय का क्षेत्र भी इनको काफ़ी कठिनता से सफलता दे रहा है। अतः ये समय इनके लिए धन दौलत संग्रह के लिए भी उपयुक्त नहीं माना जा सकता है। भाई बहन के बीच का संबंध सामान्य सा रहेगा, भाई बहन में मतभेद नहीं रहेगा, किंतु रुखरापन मतभेद नहीं रहेगा, किंतु स्नेह भी बहुत ज़्यादा नहीं होने की संभावना है। माता का प्यार मिलेगा, भूमि और भवन से ये प्रगति करेंगे। भूमि इनका जो क्रय विक्रय के लिए रुका हुआ है वो काम जारी होगा, शुरू होगा। भवन भी इनका प्रगतिशील होगा। भवन के क्षेत्र में जो कार्य निर्माणाधीन है वो प्रगति पर आएगी। संतान से इन्हें सुख मिलेगा, संतान इनके अधीनस्थ होंगे, इनकी आज्ञा का पालन करेंगे, अर्थात कुल मिलाकर संतान से ये सुखी रहेंगे, संतान से परम सुख की अनुभूति करेंगे। दोस्तों, विद्या के क्षेत्र में भी इन दिनों इनका जो क्षेत्र है बहुत ही अग्रगणी होने वाला है। विद्या के क्षेत्र में ये गहन अध्ययन करेंगे, विद्या पाकर ये बहुत से पदक भी धारण करेंगे, सम्मान पदक धारण करेंगे, जिससे ये अपने परिवार तथा पास पड़ोस के क्षेत्रों का नाम भी रोशन करेंगे। अतः विद्या का भी इनका पूरा सहयोग है। दोस्तों, रोग और शत्रु से तो ये बिल्कुल मुक्त रहेंगे, सॉरी, रोग तो इन्हें बिल्कुल ही स्पर्श नहीं करेगी, किंतु शत्रु का प्रभाव इन्हें थोड़ा बहुत बना रहेगा, क्योंकि शत्रु का आक्रामक प्रभाव यदा कदा देखने को मिल रहा है। दोस्तों, प्रेम और विवाह का संबंध इन दिनों इनके परिवार में बहुत ही अच्छा होगा। दाम्पत्य जीवन भी इनका बहुत सुगमता से चलेगा, समरसपूर्ण चलेगा। दोस्तों, ऋण और संकट के क्षेत्रों से ये बिल्कुल वंचित रहेंगे, मुक्त रहेंगे। यदा कदा संकट इन्हें टेंशन, तनाव के कारण, संघर्ष के कारण कुछ बाहरी परेशानी सी दिख सकती है। धर्म और भाग्य, दोस्तों इन दिनों ये जातक धर्म के क्षेत्र में भी जोर शोर से भाग लेंगे, धर्म में काफ़ी जोर शोर से हाथ बटाएंगे।
भाग्य का भी इनका था अच्छा साथ मिलेगा। पिता व्यवसाय और नौकरी के क्षेत्र में दोस्तों पिता का पूरा प्यार मिलेगा। इतना ही नहीं, इन्हें पिता की ओर से शारीरिक और आर्थिक दोनों सहायता मिलेगी, जो व्यवसाय को प्रगति प्रगति करने के लिए सहयोगी होगा। दोस्तों, नौकरी की स्थिति सामान्य बनी रहेगी। आय और लाभ के क्षेत्र में ये आय तो होगी, किंतु खर्च भी आय से कहीं ज़्यादा होगी, जिससे इनका धन संग्रह नहीं हो पाएगा, धन को संग्रहित नहीं कर पाएंगे। इस प्रकार से कुल मिलाकर इनका ये समय जो है सामान्य ही रहेगा, न ज़्यादा अच्छा और न ही ज़्यादा खराब। दोस्तों, अब हम मीन राशि वाले जातकों के बारे में देखते हैं कि मीन राशि वाले जातक का 26 और 27 जून का समय कैसा रहने वाला है। दोस्तों, छठे भाव में मित्र सूर्य की राशि पर स्थित चंद्रमा के प्रभाव से जातक को शत्रु पक्ष से अशांति रहेगी तथा बुद्धि बल से उन पर प्रभाव स्थापित हो पाएगा। शत्रु पक्ष इन पर आक्रामक प्रभाव दिखलाएंगे, जिसके कारण इनके मन में हमेशा चिंता अशांति सी बनी हुई रहेगी, किंतु उन शत्रुओं पर ये विजय भी पाएंगे, प्रभाव को नष्ट करेंगे अपने बुद्धि और बल के सहारे। बुद्धि का सहारा, मन मंदिर का सहारा लेकर ये शत्रुओं के उस प्रभाव को नष्ट कर देंगे तथा ये सामान्य परिस्थिति में आ सकते हैं। दोस्तों, संतान पक्ष से इन्हें कष्ट होता हुआ दिख रहा है। संतान से इन दिनों इन्हें सुख नहीं मिलेगा, संतान से इन्हें कष्ट का सामना करना पड़ेगा। विद्या अध्ययन में भी कठिनाई आती हुई दिख रही है। दोस्तों, विद्या अध्ययन करने वाले जो छात्र हैं, विद्यार्थी हैं, उन्हें भी विद्या अध्ययन में कठिनाई का सामना करना पड़ सकता है। सातवीं शत्रु दृष्टि से द्वादश भाव को देखने से खर्च अधिक रहने के कारण कष्ट होगा तथा बाहरी स्थानों से भी असंतोषजनक ही लाभ होगा। बाहरी क्षेत्र से जो आमदनी आएगी वो आमदनी बिल्कुल संघर्षरत रहेगा, संतोषजनक आमदनी नहीं आएगी, ये भी चिंताएं सताती रहेगी। साथ ही साथ द्वादश भाव को देखने से इनका खर्च भी काफ़ी अधिक हो रहा है, फिजूल की खर्चें हो रही है, जिससे इनकी स्थिति जो है धन के क्षेत्र में बहुत ही निर्बल जर्जर है। तो दोस्तों, आइए अब इस मीन राशि वाले जातकों के बारे में भी हम एक एक कर संक्षेप में बारी बारी से चर्चा कर लें। मस्तिष्क और बुद्धि। दोस्तों, जैसा कि कहा गया है, मस्तिष्क और बुद्धि के क्षेत्र में इन जातकों का लोगों में इस समय जो है अपने शत्रु पक्ष का आक्रामक प्रभाव बना हुआ रहेगा, जिसे अपने मस्तिष्क और बुद्धि विवेक से उसे हैंडल करेंगे, उसे अपने जगह पे लाएंगे। धन और संपत्ति के क्षेत्रों में ये धन का संग्रह करेंगे, किंतु फिजूल खर्च के कारण इनका धन अटक नहीं पाएगा, रुक नहीं पाएगा। दोस्तों, भाई बहन के बीच प्रेम भाव जो है सामान्य ही रहेगा। माता का प्यार मिलेगा, भूमि भवन से ये प्रगति करेंगे, तरक्की करेंगे, किंतु ये तरक्की भी संतोषजनक नहीं, असंतोषजनक ही होगा। संतान से दोस्तों इन्हें सुख नहीं मिलेगा, संतान का प्रेम इन्हें नहीं मिलेगा और विद्या भी कुछ कठिनाई से अर्जित होता हुआ नजर आ रहा है। विद्या के क्षेत्र में भी इनका अधिक अग्रगणी होना संभव नहीं दिख रहा है। दोस्तों, रोग और शत्रु, रोग और शत्रु से भी ये इन दिनों मुक्त हैं। प्रेम और विवाह का जो संबंध है वह भी बहुत ही बढ़िया रहेगा, अच्छा रहेगा। ऋण और संकट से मुक्त रहेंगे। ऋण तो नहीं होगा, किंतु परेशानी संग परेशानी इन्हें इन्हें रहेगी। इनके मन में तनाव, चिंता, फिक्र बना रहेगा, जिससे इनके माथे पर संकट के बादल घूमते हुए दिखलाई देंगे। धर्म और भाग्य का क्षेत्र भी इनका अच्छा रहेगा। धर्म में ये बढ़िया हाथ बटाएंगे, भाग्य का इन्हें अच्छा सहायता मिलेगा, सपोर्ट मिलेगा, पिता का प्यार मिलेगा। व्यवसाय और नौकरी की स्थिति सामान्य रहेगी। आय भी इनका अच्छा होगा दोस्तों, खर्च कम होगी, खम खर्च कम होगी, किंतु ये धन संग्रह भी सीमित मात्रा में ही कर पाएंगे, नहीं के बराबर कर पाएंगे। ये फिजूल की खर्च भी कर सकते हैं। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके इसके बेल आइकन के बटन को दबा दें। आप जितने भी व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुप से जुड़े हुए हैं उन सभी जगहों पर इस वीडियो को शेयर कर दें। आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। कमेंट में लिखें जय शंभू नारायण।